जय हिंद प्यारे साथियों, नमस्कार। तो आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, नया चैप्टर नया अध्याय। इसके पहले आपको हमने मेमोरी, इनपुट्स, आउटपुट्स, कंप्यूटर्स के बारे में बताया था। मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी के बारे में बताया था। तो आज हम आपको सॉफ्टवेयर के बारे में बताते हैं। आप जो सिस्टम यानी कंप्यूटर में जो आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, कैसे होते हैं, उनसे mahatvpurn prashn जो जो बनते हैं सॉफ्टवेयर वाले चैप्टर से, वो इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। साथ ही में देखते हैं, आप यहाँ पर देख रहे हैं कि पेपर में भी आया हुआ क्वेश्चन है यह, यानी कि यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो जितने भी कंप्यूटर वाले पेपर होते हैं जिसमें कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें से देखिए यह क्वेश्चन आया हुआ है S S C C G L tier one, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है, जो कि दस नौ दो हज़ार सोलह में पेपर हुआ था, यह क्वेश्चन आया हुआ है। इसी तरह से जितने भी पेपर आज का आजकल होते हैं कंपटीशन एग्ज़ाम के, उसमें पुराने क्वेश्चन ही ज़्यादातर पूछे जाते हैं, यानी कि आप प्रीवियस ईयर का पेपर क्वेश्चन तैयार कीजिए यदि आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा सॉफ्टवेयर का एक परिचय। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ क्या होता है? कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ होता है एक कंप्यूटर प्रोग्राम। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? उसे हम डीमन कहते हैं। क्या कहते हैं? डीमन। यहाँ पर देखिए डीमन के बारे में दिया भी गया है। डीमन किसी सिस्टम का निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम है या किसी बहुउद्देशीय कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम या कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। आगे क्वेश्चन है, प्रोग्राम या इलेक्ट्रॉनिक निर्देशों के सेट को क्या कहते हैं? प्रोग्राम या इलेक्ट्रॉनिक निर्देशों के सेट को हम क्या कहते हैं? जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है, उसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। प्रोग्राम या निर्देशों के समूह को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। यह क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में पूछता है इस तरह के क्वेश्चन। भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? टीसीएस। यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी टीसीएस यानी टाटा है।
विशिष्ट प्रतिबंधों के आधार पर सॉफ्टवेयर के प्रयोग का कानूनी अधिकार किसके माध्यम से दिया जाता है? सॉफ्टवेयर के माध्यम से, यानी सॉफ्टवेयर लाइसेंस के माध्यम से दिया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। कंप्यूटर सिस्टम का भाग जिसमें प्रोग्राम या अनुदेश शामिल होते हैं उसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग-अलग है, बट आंसर यहाँ पर सेम होगा कुछ कुछ क्वेश्चनों का। सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर हेतु अनुदेशों का एक सेट होता है। सॉफ्टवेयर हमारे कंप्यूटर के अनुदेशों हेतु का एक सेट होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। करने का कानूनी अधिकार विशिष्ट विशिष्ट प्रतिबंध के आधार पर, विशिष्ट प्रतिबंध के आधार पर सॉफ्टवेयर को प्रयोग करने का कानूनी अधिकार निम्नलिखित द्वारा अनुदत्त होता है। इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन, सॉफ्टवेयर लाइसेंस के द्वारा। वह सॉफ्टवेयर जो प्रयोक्ता के जानकारी के बिना, वह सॉफ्टवेयर जो प्रयोक्ता के जानकारी के बिना उसकी गतिविधियों को ट्रैक करता है क्या कहलाता है? सॉफ्ट सॉरी क्या कहलाता है? स्वाइप, स्वाईवेयर कहलाता है। क्या कहलाता है? स्वाइप वेयर कहलाता है। स्वाइप, स्वाइप वेयर कहलाता है। स्पाईवेयर यहाँ पर दिया गया है कि वह सॉफ्टवेयर जो प्रयोक्ता के जानकारी के बिना उसकी गतिविधियों को ट्रैक करता है उसे हम स्पाईवेयर कहते हैं। दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में त्रुटियों को हटाना क्या कहलाता है? कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में से त्रुटियों को हटाना क्या कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर सी डिबगिंग कहलाता है। और डिबग क्या होता है हमारा? प्रॉब्लम। डिबगिंग मतलब प्रॉब्लम को सॉल्व करना और डिबग का मतलब होता है प्रॉब्लम। यहाँ पर देखिए दिया गया है, इसे आप पढ़िएगा जरूर। बिल गेट्स ने 1975 में किसके साथ माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन को सह संस्थापित किया था? किसके साथ? पाल जी एलन के साथ। पाल जी एलन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना कब की गई थी? माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना 1975 में किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है? डिबगिंग जो है कौन सी प्रक्रिया है? एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में त्रुटियों की जांच करने की प्रक्रिया है। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अभी हमने आपको बताया डिबगिंग का मतलब है प्रॉब्लम को सॉल्व करने की प्रक्रिया और डिबग का मतलब क्या होता है? प्रॉब्लम। कंप्यूटर प्रोग्राम में गलती को करार दिया जाता है आ, किसके माध्यम से? बग के माध्यम से, यानी डिबग के माध्यम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर कोड के त्रुटियों को जांचने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? डिबगिंग कहलाती है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। कंप्यूटर में त्रुटि को निम्नलिखित भी कहा जाता है, डिबग कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर, सॉरी, बग कहा जाता है। क्या? बग। कंप्यूटर की त्रुटियों को बग कहते हैं तथा कंप्यूटर की त्रुटियों को दूर करने को डिबग कहते हैं। बग मतलब प्रॉब्लम, डिबग मतलब डिबगिंग मतलब प्रॉब्लम को सॉल्व करना। तर्क संगत त्रुटियों को विलोपन की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? बी ऑप्शन डिबगिंग कहते हैं। किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? किसी प्रोग्राम में बग का मतलब क्या होता है? एरर होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अब हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम से, ऑपरेटिंग सिस्टम से mahatvpurn prashn है। तो कंप्यूटर तंत्र के कार्य करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्राम अनिवार्य है? ऑपरेटिंग सिस्टम अनिवार्य है। दिया है डैश सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो, यानी कौन सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज का प्रबंध और कंप्यूटर प्रोग्रामों के लिए कॉमन सेवाएं प्रदान करता है। कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम प्रदान करता है। किसी कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? पेंटियम। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? कौन नहीं है? बी ऑप्शन ऑर्केल। ऑर्केल क्या है? एक दिया है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। विंडो टेन क्या है? विंडो टेन क्या है? एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है? ऑल ऑफ the above यानी कि डॉस, ओ एस टू, यूनिक्स, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण हैं। निम्न में से कौन सी एक यंत्र सामग्री नहीं है? प्रचालन तंत्र, यह एक प्रकार की यंत्र सामग्री नहीं है, दिया गया है। इनमें से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? पावर पॉइंट। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। विषम शब्द को चुनिए। एक्सेस क्या है? एक प्रकार की विशेष है, यानी कि विषम शब्द है। आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन में दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? कौन नहीं है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, यह एक प्रकार की ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है बल्कि एक सॉफ्टवेयर है। कंप्यूटर तंत्र के कार्य करने के लिए निम्नलिखित में से क्या अनिवार्य होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम यानी प्रचालन तंत्र अनिवार्य होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? सीपीयू।
निम्न में से क्या एक हार्डवेयर यूनिट नहीं है? इनमें से कौन एक प्रकार के हार्डवेयर यूनिट्स नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम, यह हार्डवेयर का यूनिट यानी पार्ट नहीं है। निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम की एक किस्म नहीं है? कौन नहीं है? ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर को चलाने के लिए मूलभूत आवश्यकता क्या है? कंप्यूटर को चलाने के लिए मूलभूत आवश्यकता क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत होती है। इनमें से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? हैंड ऑफ, यह प्रकार क्या है? यह प्रोग्रामिंग भाषा है। क्या है? हैंड ऑन एक प्रकार की प्रोग्रामिंग भाषा है, यानी कि हैंड ऑफ जावा प्रोग्रामिंग का भाग है, यानी सिस्टम प्रोग्रामिंग जावा का भाग होता है हैंड ऑफ, तो यह ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। कंप्यूटर को संचालित करने के लिए सामान्य आवश्यकता होती है, तो किसकी आवश्यकता होती है? सी, ऑपरेटिंग सिस्टम की। विंडोज निम्न में से किसका उदाहरण है? विंडोज निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? ऑपरेटिंग सिस्टम का। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। कंप्यूटर के बेसिक फंक्शन को कौन सा प्रोग्राम नियंत्रित करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अलग है? Option number C, C, C plus plus, C plus plus, यह विकल्प अलग है। इनमें से कौन एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम प्रचालन तंत्र का उदाहरण नहीं है? C option, fedora. निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? कौन नहीं है? डास। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? इनमें से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? सी प्लस प्लस, बल्कि यह क्या है? एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। एंड्रॉयड है, तो एंड्रॉयड क्या है? एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्नलिखित में से कौन एक ऑपरेटिंग तंत्र नहीं है? डी ऑप्शन, ओपेरा, यह क्या है? एक प्रकार का वेब ब्राउजर है। वर्तमान में मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड का स्वामित्व किसके पास है? गूगल के पास है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। इनमें से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम है? विंडोज एट क्या है? एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। बाकी सब क्या है? वेब ब्राउजर है, Opera, Google Chrome web browser है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस यह एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। Mobile operating system software Android OS 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था? माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन ने विकसित किया था 2007 में।
आगे क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी एक कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑप्शन नंबर कौन सही है? पास्कल। क्या है? एक प्रकार की प्रोग्रामिंग भाषा है, यह एक प्रकार की ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। वह सॉफ्टवेयर जो उस तरीके को नियंत्रित करता है जिससे कंप्यूटर सिस्टम काम करता है और ऐसे साधन उपलब्ध कराता है जिसके द्वारा प्रयोक्ता कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट कर सकता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कंप्यूटर ऑन करते हैं तो बूट रूटीन यह टेस्ट करता है कि power on self test. D option यहाँ पर बिल्कुल सही है। प्रयोक्ता के प्रोग्राम और हार्डवेयर के बीच निम्नलिखित के मध्य मध्यस्थ के रूप में कौन कार्य करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है। प्रचालन तंत्र द्वारा प्रचालन तंत्र द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य किया जाता है? All of the above. Process management, security management, file management. Personal computer के मूलभूत इनपुट आउटपुट सिस्टम बायोस को निम्न में कहाँ संचित करते हैं? रोम में संचित करते हैं, यानी कि स्थायी मेमोरी में संचित करते हैं। दिया है, तब क्या होता है जब ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होता है? जब ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होता है तब क्या होता है? बूटिंग होती है। सी ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से सबसे सामान्य सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है? बी ऑप्शन ओ एस यानी ऑपरेटिंग सिस्टम। जब कंप्यूटर ऑन हो तो बूटिंग प्रक्रिया क्या करती है? पावर ऑन सेल्फ टेस्ट करती है। निम्न में से किसमें स्थायी डाटा होता है और ट्रांजैक्शनों की प्रोसेसिंग के दौरान अपडेट हो जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल में। ए ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही है। जब बिजली चालू हो जाती है तो नियंत्रण लेता है, कौन नियंत्रण लेता है और स्वयं परीक्षण कर शक्ति देता है? कौन देता है? बायोज। ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोज का क्या कार्य है? सिस्टम हार्डवेयर के पुर्जों को प्रारंभ करना बायोज का कार्य है। पोस्ट का पूरा नाम क्या है? पोस्ट का पूरा नाम क्या है? तो power on self test post का पूरा नाम है, power on self test. BIOS का पूरा नाम क्या है? बायोस का पूरा नाम basic input output system, basic input output system. B option यहाँ पे बिल्कुल सही है। ये सभी फुल फॉर्म से पूछे जाते हैं। जब आप कंप्यूटर बूट करते हैं तो क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम डिस्क से रैम में कॉपी किया जाता है। सिस्टम को बूट करने का क्या अभिप्राय है? ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना सिस्टम को बूट करने का अभिप्राय है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोटि बायोस को सर्वोत्तम परिभाषित करती है? कौन सी आ, कोटि बायोस को सर्वोत्तम परिभाषित करती है? कौन सी? फर्मवेयर। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। बूटिंग कंप्यूटर सिस्टम की वह प्रक्रिया जिसमें हार्ड डिस्क से मुख्य मेमोरी में ऑपरेटिंग सिस्टम को लाया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, बायोस जो पीसी के ऑपरेटिंग सिस्टम का एक हिस्सा है किसमें संग्रहित है? किसमें संग्रहित है? तो ऑप्शन नंबर डी रोम में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कंप्यूटर स्विच ऑन किया जाता है तथा ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से मेन मेमोरी में लोड होता है तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? उस प्रक्रिया को हम बूटिंग कहते हैं। विषम की पहचान करें तो बी ऑप्शन ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? एक विषम है। कंप्यूटर में क्या आवश्यक होना चाहिए कि बूट हो सके? ऑपरेटिंग सिस्टम, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। ऑपरेटिंग सिस्टम होगा आपके कंप्यूटर में तो वह बूटिंग करेगा। जब एक कंप्यूटर में दो प्रोसेसर लगाए जाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? जब एक कंप्यूटर में दो प्रोसेसर लगाए जाते हैं तो उसे हम डबल प्रोसेसिंग कहते हैं। आगे क्वेश्चन है, कंप्यूटर के उचित घटक, कंप्यूटर के घटक उचित रूप से जोड़े गए हैं तथा कार्यरत हैं, इसे सुनिश्चित करने वाली कौन सी जांच प्रक्रिया है? बूटिंग, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। पीसी के छोटे प्रारंभिक प्रोग्राम को हम क्या कहते हैं? बूट प्रोग्राम कहते हैं। दो या दो से अधिक, दो या अधिक प्रोसेसर द्वारा दो या अधिक प्रोग्राम का साथ साथ प्रोसेसिंग करना क्या कहलाता है? मल्टी प्रोसेसिंग कहलाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, वह कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो डिवाइस में स्वतः पूर्ण है और रोम में रहता है? कौन है? Embedded operating system. सिस्टमों पर एक से अधिक प्रक्रिया के साथ साथ चलाने को हम क्या कहते हैं? उसे हम मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है। वह कौन सा प्रोग्राम है जो प्रोग्रामों को मेमोरी में रखता है और उन्हें निष्पादित करने के लिए तैयार करता है? उसे हम लोडर कहते हैं। आगे क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम के किस वर्ग में हार्डवेयर से एक से अधिक प्रोसेस रखता है? मल्टी प्रोसेसिंग। एक टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम प्रणाली, एक टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग प्रणाली का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? कंप्यूटर के प्रत्येक उपभोक्ता को द्रुत प्रतिक्रिया उपलब्ध कराना।
नेक्स्ट है, एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन चलाने की ओएस की क्षमता को हम क्या कहते हैं? मल्टीटास्किंग कहते हैं। इनमें से कौन एक रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है? D D N X. Multitasking प्रणाली विशेष रूप से किससे संदर्भित करती है? एक से अधिक प्रक्रिया। लिनक्स किस किस का सॉफ्टवेयर है? लिनक्स जो है वह ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, यानी आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में चला सकते हैं। निम्नलिखित में से किस किस्म के परिचालन तंत्र में कई प्रयोक्ता एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं? एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं मल्टी यूजर प्रचालन तंत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रचालन प्रणाली कौन सी है? कौन सी है? Option number D Linux. D option यहाँ पर बिल्कुल सही है। और नीचे क्वेश्चन दिया है, लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस है। लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, क्या है? ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी पैसे नहीं देने होंगे। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को वर्ष 1970 के दशक में किसके द्वारा विकसित किया गया था? बेल लैब्स के द्वारा विकसित किया गया था। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन है, लिनक्स है तो लिनक्स क्या है? एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है। निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? यूनिक्स क्या है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। लिनक्स एक क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का शुभंकर क्या है? शुभंकर क्या है? पेंगुइन है। यानी आप लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम यदि आप कहीं पर सुनेंगे तो वहाँ पर पेंगुइन का चित्र बना हुआ नजर आएगा। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम किसका ट्रेडमार्क है? बेल लेबोरेटरीज का ट्रेडमार्क है। बेल लेबोरेटरीज का ट्रेडमार्क है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर दिया गया है। अमेरिकन टेलीफोन एवं टेलीग्राफ कंपनी ने एक ऐसी कंप्यूटर कार्य प्रणाली विकसित की है जो कि बहुजन इस्तेमाल के लिए वातावरण प्रदान करती है। उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम यूनिक्स कहते हैं। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है? यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर से मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है।
तो दोस्तों आगे क्वेश्चन दिया गया है, यूनिक्स एक है, तो यूनिक्स क्या है? एक प्रकार का मल्टी टास्किंग प्रचालन तंत्र है। यूनिक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स क्या है? बहु उपयोगकर्ता यानी multi user and time sharing operating system है। नेक्स्ट है, यूनिक्स प्रचालन सिस्टम किसके लिए उपयुक्त होता है? बहु उपयोक्ता यानी बहुत से लोगों के लिए जो एक से अधिक होते हैं, ठीक है। यूनिक्स एक संचालन प्रणाली ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ऑप्शन नंबर ए, विविध प्रयोगकर्ता एवं बहुकार्य के लिए प्रचालन तंत्र है। देखिए यहाँ पर डायग्राम दिया गया है कि यूनिक्स मल्टीटास्किंग के परिवार से विविध प्रयोगकर्ता यानी बहुत से लोग उपयोगकर्ता ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि मूल ए टी एंड टी से बना हुआ है। यह केनेल कर्नेल हो गया है, लाइब्रेरीज एप्लीकेशन सेल। तो यहाँ पर दिया है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को किस लैंग्वेज में लिखा गया जाता है? तो सी लैंग्वेज में लिखा गया है। नेक्स्ट है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम यानी है और विंडो 2007 ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो हमारा जो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है वह बहु यानी मल्टी यूजर है और जो हमारा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम 2007 है वह सिंगल यूजर है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। कंप्यूटर में डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? कंप्यूटर में डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम एक है। कंप्यूटर में डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम एक है प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सभी बुनियादी प्रचालनों को नियंत्रित करता है। ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रचालन तंत्र माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया है? M S DOS. DOS का पूर्ण रूप क्या है? डॉस का पूर्ण रूप है disk operating system. C option यहाँ पर बिल्कुल सही है। डी ओ एस का अर्थ क्या होता है? डी ओ एस का अर्थ होता है डिस्क संचालन प्रणाली। निम्न में से कौन सी डिस्क प्रचालन तंत्र डी ओ एस का कमांड है? फॉर्मेट। एम एस डॉस का सर्वप्रथम विमोचन किस वर्ष हुआ था? यानी कि सर्वप्रथम किस वर्ष लॉन्च किया गया था? उन्नीस सौ इक्यासी में। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता है यह, ठीक है। निम्न में से कौन सी डिस्क प्रचालन तंत्र डीओएस का कमांड है? फॉर्मेट अभी बताया है हमने। डॉस कमांड में यहाँ पर एंगल ब्रैकेट जो दिया गया है चिन्ह किसके लिए प्रयुक्त होता है? रीडायरेक्ट आउटपुट के लिए प्रयुक्त होता है। किसके लिए? रीडायरेक्ट आउटपुट के लिए प्रयुक्त होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो दिया है सब डायरेक्टरी बनाने के लिए किस एम एस डॉस कमांड का उपयोग किया जाता है? एक M D M K D I R command का उपयोग किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है, सब डायरेक्टरी बनाने के लिए। डॉस के तहत एक कंप्यूटर फाइल के प्राथमिक नाम की स्वीकृत अधिकतम लंबाई क्या है? एट होती है। एम एस डॉस में स्क्रीन साफ यानी क्लियर करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? सी एल एस का कमांड यानी C L C S C A C A L S command का उपयोग किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। I B M D O S है एक प्रकार का। I B M D O S क्या है? एक प्रकार का मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो आज के लिए इतना काफ़ी। नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।